अमेरिकी बेस पर हमला करने के बाद आज इरान के सर्वोच चिनेता आयातुला खामनेई ने देश को सभोधित किया अटैक को इरान की बड़ी सफलता बताते हुए उन्होंने कहा कि अमेरिका की दादागीरी के खिलाफ हमने हमेशा संघर्ज किया है सर्वोच चिनेता ने कहा कि हमला सफल रहा और पिछली रात हमने अमेरिका के गमंड पर तमाचा जड़ा है उन्होंने जर्डल कासीन सुलेमानी की हत्या को शहादत बताते हुए कहा कि इरान कभी उनके योगदान को नहीं भूल सकता है खामनेई ने इश्वर का नाम लेते हुए कहा कि आज अमेरिकी बेस पर इरान के बहादूर और सहासी सैनिकों ने सफल आक्रमन किया है उन्होंने कहा कि हमारा संघर्ष जारी है और हम शक्तिशाली ताक्तों के खिलाव संघर्ष के लिए एक जुट रही है इरान कभी कमजोर नहीं पढ़ने वाला और कभी हार भी नहीं मानने वाला है इरान के साथ जो हुआ हम उसको कभी नहीं भूलेंगे खामनेई का संभोधन सुनने के लिए मोजूद लोगों में से कई अपने साथ सुलिमानी की तस्वीर लेकर आये थे सुलेमानी को याद करते हुए इरान के सर्वोचनेता भावुख हो गए उन्होंने का कि वह महान सहासी व्यक्ती थे और उन्होंने आतंकवाद की खिलाफ संघर्ष किया उनके चहरे की तरफ आप देखे उन्होंने इरान के मुल्यों को हमेशा अगे बढ़ाया है वह बहुतों के लिए प्रेणा के स्त्रोथ थे और महान देश भक्त थे हम उनकी पवित्र आत्मा के कर्ज़तार है सर्वोचनेता खामनेई ने इस घटना को इरान की करांती बताई और कहा कि यह सफर जारी रहेगा खामनेई ने कहा हमारे बारे में विश्व में कुछ लोग जूट फैला रही है हम हार नहीं मानने वाले हैं और यह रुकने भी वाले नहीं है हम लगातार अपना संगर्ष जारी रखेंगी और अपने दुश्मनों को मटिया मेट कर देंगे खामनेई ने ऐसा कहने के बाद मुजूद लोगों ने इरानी भाषा में अमेरिका की मोत का नारा भी लगाया खामनेई ने कहा कि अमेरिका बेस पर हमला कर आज हमने उनके घमन पर तमाचा जड़ा है इरान के सर्वोच चिनेता ने भारी भीड के बीच देश को संबोधित करते हुए का कि अमेरिकी बेस पर हमला काफी नहीं है उन्होंने का कि सिर्फ हुसैनिय हमला काफी नहीं है हमें अपने दुश्मनों को काबू में लाने के लिए तकरीब से काम करना हो अमेरिका हमारा दुश्मन है और हमें दुश्मन की योचना के बारे में पता होना चाहिए जुश्मन कर में लूच सेफ याईड़ वारे में लूचना के अियम था सम्हेल हुआ झाहिए लूच सेफ़ह। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करदे दो कर दो कर दो कि पराने के लिए बल बार आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ शेर और सब्सक्राइब करें खन्ने वाल कर्सक्राइब करें